वेलकम बैक टू सी ए दाट इस क्रिकेट एडिक्टर एंड आम विद यू अंकेच चप्राना और साउथ अफ्रीका का टूर भारत का डिले हो सकता है कोविड के नए वेरियंट ओमिक्रोन के चलते लेकिन उससे पहले जब भारते टीम का स्कॉर्ड अनौंस होगा तो रोहिस स साउथ अफ्रीका टूर से पहले रोहिस सर्मा कुट बी वाइस काटन फॉर साउथ अफ्रीका टूर ऑफ एंडिया और यह बड़ी घबर है रोहिस सर्मा के लिए और बहुत बड़ा जटका भी हो सकता है क्योंकि जो अभी के जो वाइस कैप्टन है यानि अजिंक्या रहाने बहुत खराब दौर से गुजर रहे हैं अभी न्यूजिलेंड के खिराफ उनको सेकंड टेस्ट में जो है ट्रॉप किया गया है हैमिस्ट के लेकिन जिस तरह से कप्तानी रोहिस सर्मा और वंडे में भी रोहिस सर्मा का तब दबा बढ़ता जा रहा है कि उनको कप्तानी सौप दी जाए लेकिन अब टैस्ट में वाइस कैप्टन बनाना रोहिस सर्मा का दिखाता है कि इनका कदब लगातार बढ़ता जा रहा है औ और फुल टाइम काफटन भी आने वाले समय में ये बन जाएं लेकिन साउथ अफरिका टूर जिसमें भारत को तीन टास्ट मैचिस केलने हैं और तीन ODI और चार T20 इंटरनाशनल मैच की सीरीज केलने हैं तो कोविड के चलते हो सकता है पहले तो 9 दिन ये सीरीज पूरी लेट हो जाएगी यानि अब BCCI सोच रहा है कि इसको 26 दिसमबर यानि बॉक्सिंग डे टेस्ट मैं जब सुरू होगा उसके साथ से ही इसको सुरू किया जाए पहले ये सीरीज 17 दिसमबर से होनी थी लेकिन कोविड के चलते अब इसको डिले कर दिया जाएगा लेकिन बहुत पहले वो अब मुंबई पहुंच चुके हैं और मुंबई में उनका जो क्वारंटीन है वो भी शुरू हो चुका है लेकिन राहुल द्रावेड चाहते हैं जो नए रवेले कोच भी नुक्त हुए है ये काफी चैलेंजिंग सीरीज होगी भारत के लिए साउथ अफरिका की सीरीज तो उससे पहले चाहते हैं कि सीनियर प्लेयर के साथ उनका ट्रेनिंग सेशन हो लेकिन बड़ी न्यूज रोहे सर्मा कुट गैठ अनधर लीडर्शिप अपर्चुरिटी ऐस वाइस कैप्टन फॉर टेम इंडिया गाइस वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइ शेर और चैनल को भी सब्सकाइब करें